जय श्री राम दोस्तों, मैं पवन मलिक, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पे। आज की वीडियो में हम आपको लेके चलेंगे Yamuna Expressway Authority के सेक्टर 20 एम ब्लॉक और वहां पे एक प्लॉट दिखाएंगे जिसमें हमारा कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। पूरा ड्रोन से आपको उसका व्यू दिखाएंगे और पूरी जानकारी देंगे कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कि हम किस तरीके से कंस्ट्रक्शन करते हैं। आपका रजिस्टर्ड प्लॉट है, आप रजिस्ट्री करा चुके हैं अपने प्लॉट की, चाहे वो किसी भी साइज का, सेक्टर 18 में, सेक्टर 20 में 300 मीटर है, 500 मीटर है, 1000, 2000, 4000 मीटर, किसी भी साइज का प्लॉट है, आप बेहतरीन कंस्ट्रक्शन कराना चाहते हैं, कंप्लीशन में भी अच्छी क्वालिटी का कंप्लीशन अगर आप कराना चाहते हैं, हम बहुत कम रेट में कंप्लीशन अच्छी क्वालिटी का करते हैं। तो आप अगर अच्छी क्वालिटी का कंस्ट्रक्शन कराना चाहते हैं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए हम चलते हैं ग्राउंड पे और ड्रोन के द्वारा देखते हैं कि किस तरीके से हम ये प्लॉट तैयार कर रहे हैं।
तो दोस्तों हम आ गए साइड पे, आप देखेंगे ये सेक्टर 20 में एम ब्लॉक है और तीन सौ तिरासी नंबर प्लॉट है जिसकी आज हम आपको वीडियो दिखा रहे हैं। बाकी आप देखेंगे तो आपको एम ब्लॉक और ओ ब्लॉक में मोस्टली हमारे द्वारा ही कंस्ट्रक्शन यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे, मोस्टली कंप्लीशन। आप इसकी देखेंगे तो इसका फ्रंट जो रहेगा वो 12 मीटर का रहेगा और ये 25 मीटर की इसकी गहराई रहेगी। रजिस्टर्ड प्लॉट है, आपने रजिस्ट्री करा ली है तो उसमें आप कंस्ट्रक्शन करा सकते हैं। चाहे आपका टाइम नज़दीक आ रहा है, पेनल्टी से बचने के लिए अपने प्लॉट को अगर सुरक्षित रखना चाहते हैं तो आप उसके लिए कंस्ट्रक्शन ज़रूर करा लें। आप इस पे भी ना जाएं कि आपका प्लॉट है और आप उसे सेल करना चाहते हैं, मानो छः महीने या आठ महीने या एक साल में, कि वो पैसा वेस्ट जाएगा, ऐसा आप बिल्कुल ना सोचें। आप अगर कोई भी अपना इसमें पैसा लगाते हैं तो आप ये माने कि आपके प्लॉट की उतनी ही कीमत जो है वो बढ़ रही है। अब एक प्लॉट इधर बना हुआ है, एक प्लॉट खाली है, तो आप देखेंगे कि आपको जब भी ये प्लॉट सेल करेंगे इसमें और इसमें आपको 20 लाख रुपए के आसपास का गैप देखने के लिए मिलेगा, यानी कि जो पैसा आपका लगता है उससे एक्स्ट्रा ही पैसा आपको यहाँ पे मिलता है। देखेंगे यहाँ पे सभी प्लॉटों में थोड़ा थोड़ा गड्ढा रहता है और हमें इसे नाली से एक सवा फीट ऊपर रखना होता है, तो उसके लिए सभी प्लॉटों में हम मोस्टली भराव कराना होता है। आपको प्लॉट जो मिलेंगे या तो वो नाली के लेवल में मिलेंगे या आपको काफ़ी नीचे तक, यहाँ दो फुट, चार फुट, आठ फुट तक के भी गड्ढे जो है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेंगे। तो जिस तरीके से भी प्लॉट होगा पहले उसमें भराव कराया जाता है, उसके बाद इसमें कंस्ट्रक्शन वगैरह का काम जो है वो कराया जाता है। तो आप देखेंगे जैसे मैंने बताया 12 मीटर का फ्रंट होता है, 300 मीटर का अगर प्लॉट है यमुना अथॉरिटी में कोई भी प्लॉट है और उसकी 25 मीटर की गहराई है, तो ये सामने से आप देखेंगे इस तरीके से ये हमने बनाया है। सामने मेन गेट हो गया, दोनों साइड ये विंडो हो गए, जो एक किचन है एक ड्राइंग रूम है। मैं आपको अभी यहाँ से दिखाऊंगा तो आपको एक साइड में किचन देखने के लिए मिलेगी, एक साइड में ड्राइंग रूम।
दो इसमें वॉशरूम और दो ही इसमें बेडरूम आपको देखने के लिए मिलेंगे और पीछे की साइड तीन मीटर का एरिया जो खाली रहता है वो एरिया देखने के लिए मिलेगा। इसमें आपको ये सबसे अच्छी बात है, दो वॉशरूम देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि जिनका ये प्लॉट है उनकी डिमांड थी कि उनको दो वॉशरूम अलग अलग चाहिए, तो इसमें हमने दो ही वॉशरूम तैयार किए हैं। ये सामने ड्राइंग रूम हो गया, एक साइड में किचन हो गई और एक साइड, दो साइड में दो रूम हो गए और दो वॉशरूम हो गए। जैसे जैसे इस पे आगे काम चलता रहेगा, आगे ये तैयार होता रहेगा, हम आपको वीडियो दिखाते रहेंगे। बाकी हमारे कंस्ट्रक्शन की क्वालिटी आप कभी भी आके देखें, आपको बेहतरीन क्वालिटी ही देखने के लिए मिलेगी। और हम वीडियो में कहते भी हैं, अगर आप अच्छा कंस्ट्रक्शन कराना चाहते हैं अच्छी क्वालिटी का कंप्लीशन में भी, तो वही लोग हमें कॉल करें। कोई काम चलाओ कंस्ट्रक्शन कि आप हमारा ऐसे ही काम कर दीजिए, वो काम हम करते नहीं है। हमारे काम में आपको क्वालिटी जो है वो देखने के लिए मिलेगी, चाहे कंप्लीशन ही हो। हम कंप्लीशन भी उसी हिसाब से बनाते हैं कि जिससे आप इसमें आगे फ्यूचर में रहना चाहें, मंथ एंड वीकेंड पे आप आना चाहें, आ सकें, रह सकें, या आप इसको कभी फ्यूचर में रेंट वगैरह पे भी दे सकें इस तरीके से। अब आप इसको रेंट पे किसी को देते हैं, कोई इसमें रहता है, तो आप उसे अच्छा ही बनवाएं। लाख पचास हज़ार रुपये का आप ना देखें, प्रॉपर जिस तरीके से घर बनवाया जाता है उसी तरीके से बनवाएं। बाकी एक मंजिल आप अगर अच्छे से बनवाते हैं और उसमें पिलर वगैरह नहीं है तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें, वो प्लॉट कहीं नहीं जाएगा, ना ही दीवारों में कोई नुकसान होगा, ना ही लेंटर में कोई नुकसान होगा, अगर प्रॉपर वर्क उस पर किया जाता है। और ये ज़रूर देखें कि गेट वगैरह जो है वो अच्छी क्वालिटी के ही लगवाएं, जिससे कि सिक्योरिटी एक तरीके से मजबूत रहे। और सभी गेटों पे गेट लगवाएं, ऐसा नहीं हो कि आप बाहर मेन गेट लगवा दिया और बैक साइड में गेट लगा दिया, अंदर गेट नहीं, क्योंकि कभी भी कोई रेंट वगैरह पे फ्यूचर में लेगा तो वो देखेंगे कि आपके प्रॉपर गेट वगैरह लगे हुए हैं नहीं।